मंधुकार को क्यों धिक्कारे अच्छा है एक दीब जलाए जीब से जीब जलता ही रहेगा सीखा है जो सब को सिखाए वयंपडे औरों को पढ़ाए अपना जीवन सभल बनाए मंधुकार को क्यों धिक्कारे अच्छा है एक दीब जलाए जीब जलाए दीब जलाए प्रावड शिक्षा केंद्रू में शुरू शुरू में तो प्रावड शिक्षा कारिक्रम जैसे निश्चित समय तक चलने वाले कारिक्रम के लिए इतनी संख्या में लोगों का केंद्र में आना बंद कर देना इस कारिक्रम की सफलता के लिए बहुत बड़ी बाधा है इतने लोग केंद्रू में आना क्यों छोड़ देते हैं क्या अनुदेशक अपने स्तर पर इन समस्याओं का समाधान कर सकते हैं इन्हीं कुछ प्रस्णों को जानने के लिए आईए आपको ले चलते हैं एक प्रोड़ शिक्षा केंद्र में जी हां यहीं वो केंद्र है जहां सिर्फ तीन मेहने पहले इतनी संख्या में लोग आते थे कि अनुदेशक को मना करना पड़ता था और आज इतने कम लोग यह समस्या सिर्फ इस केंद्र की नहीं बलके आम समस्या है आईए इस पिसरे पर अनुदेशक से ही कुछ बाते करें नमस्ते नमस्ते अनुदेशक जी आपके केंद्र में इतने कम लोग आये हैं इसकी वज़े मालू मैं आपको अब देखिए एक वज़े हो तो बताई जाए रोज कोई ना कोई नई वज़े बताते हैं और नहीं आते हैं आपने कुछ किया है उन्हें यहां बुलाने के लिए देखे हम कोशिश कर सकते हैं उन्हें समझा सकते हैं उनका हाथ पकलके तो नहीं ला सकते हैं ऐसा करते हैं आप उनसे खुछ चलके वहाँ बात कर लें तो जादा अच्छा होगा ठीक है अनदेशकों को जब तक कारण मालूम नहीं होंगे इस समस्या का हल वो कैसे ढूंड सकते हैं आईए आप कुछ पढ़ने वालों से बात की जाए चलिए हाँ चलिए यह है राजाराम नमस्ते साथ राजा राम जी आपके गाउं में तो प्रौडश शिक्षा केंडर चलता है आप भी वहां जरूर जाते होंगे जी साब वो पहले जाता था मगर वो अब नहीं जाता साब वो हमें केंडर जाने से पहले जो चीज़े बताए गई थी वहां मिल क्या नहीं साब वहां बताया गया था कि हमको रोजगार में बलोतरी होएगी बैंग से करजा मिल जाएगा लेकिन साब वहां अनुदेशक साब चिपू आई कराते हैं अब इससे का होएगा साब हमारा अधिक तर ऐसा ही होता है प्राण सिक्षा केंडर शुरू होने से पहले पढ़ने वालों को प्राण सिक्षा कर्मियों दारा जूटे वादे दिये जाते हैं आवे सकता इस बात की है कि प्रावड सिक्षा कारेक्रमों की जानकारी सही रूप से पढ़ने वालों को दी जाने चाहिए आईए कुछ और केंद्रों के और चले पुस्पा जी आज तो आपके केंद्र में बहुत कम लोग आया हैं क्या रोज इतनी लोग आते हैं अच्छ आपने उनके घर जाकर कभी पता लगाया कि वो लोग क्यों नहीं आते हैं अंके घर जाकर हमने पता किया उनके बड़ी होगा है पढ़के क्या करेंगी अब इनके घर का ही काम बहुत है इसलिए वो लोग आना बंद कर दिया वो फी हमसे कुछ उमर में भी बड़ी पड़ती इसलिए उनसे जोर भी ज्यादा नहीं दे सकते हैं इसके अलावी भी कुछ और बाते होंगी जिसके वज़े से वह यहां नहीं आती है अब हमने तो कोसिस किया लेकिन हमारे समझ में तो नहीं आसके लेकिन आप उनसे जानकारी कर ले फोल मती जी फोल मती जी नमसकार वो ऐसा है कि आप से पूछना था आप तो प्रॉड सिख्षा केंडर में जाते थी अब भी जाती होंगी जी नहीं पर क्यों हम जब वहां गए तो उरुन हमसे कहा कि हम आपको कॉपी देंगे किताबे देंगे पैंसिल देंगे अच्छा प तो देते नहीं है अच्छा आप तो कॉपी किताब नहीं मिली इसलिए केंडर नहीं गई पर आपकी जो सहीली बिंदो जी है वो भी इसलिए केंडर जाना बंद कर दी बिंदो उसके तो शादी हो गई अपने गाउं चली गई केंडरों में अनुपस्तिति के कुछ कारणों में से ये भी है लेकिन जहां तक पढ़ने पढ़ाने की सामगरी का सवाल है ये जवाब दे ही हमारे छेत्रिस्तरी करमचारियों की है कि वो समय से केंडर में पढ़ने पढ़ाने की सभी सामगरियां उपलब्द करा दें अरे भई भजनलाल क्या बात है वह तुम तो ऐसे जा रहे है यूसे पहचानते ही नहीं अरो पहचानित का ही नहीं साहिश पहले आप पोछे साहिश वह अप पुछना था कि पहले आप रौरशिख्षा केंद्र बर जाते थे ना हाँ जात तो आप भी जाते होंगे नाई साहिव अब तो हम नाई जाए तुहां अब कहां बताई साहिव बाताई कुछ हैशन होई ये रही कि हाँ वही वही बात हम पूछ रहें कोई कारण होगा आपका नहीं जाने का अब साहिव जब आप पूछ रहे हो तो हम साफ साफ आप से बताई देद बात जरूर लेकिन भारी कलास में हमार बैजती की हैं चोटा आ बड़ा आ चोटी ए बड़ी ए चोटा आ बड़ा आ चोटी ए अब लिखिये चोटा आ कि यह क्या लिखा है जी गलत है का ऐसे लिखायाता है अरे पचास बार समझा चुका हूं इतनी उम्र आगे लिखना नहीं आया अरे किसी जानवर को भी समझाते तो सीख चुका होता अपना अब जाओ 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 पतानिक कैसे लोग हैं अब तो कि यह बड़ा आथे आम कैसा लगा इनका पढ़ाना आपको इस उम्र में डांट खाके तो कोई सीखना नहीं चाहेगा बच्चों की तरह इन्हें रटवाना न तो इनकी उम्र और नानभाव किसी से मेलनी खाता है क्या ही बात कुछ इस तरह नहीं बन सकती अच्छा यह बताओ काय का चित्र है अरहर है ना अरहर जो काका बना थे अदाल बनती है तो अरहर का ई है आ आ आ आ आ देखा हम लिखे हैं ना आ आ चोटा आ आ तो जब यह लिखके दिखा ज़ा चोटा आ तो पाहतर फाहिद यू देखा चाचा लिखा तो यहां है लेकिन उल्टा लिखे हो गलत हो यह का हां लिका अएसे लिखा जात है हां महटर साइब लिखा तो हम हूँ आइचे रहें लेकिन ससुरक उल्टा होई गवार है एक बाद मिटागे लिखाओ अब ठीक है हाँ अब ठीक है हाँ सब्सक्राइब वैसकों की उम्र तथा अन्भों का सम्मान तो हर एक वैसिक्षा कर्मी को कर नहीं होगा वरना हमारे पास ऐसा कोई बंधन नहीं है जिससे जबर्रस्ति हम इनको केंदर पर बाद रखें पढ़ने पढ़ाने की बात हो या कोई और बात मनोरंजक ठंग से ही इन्हें सिखा सकते हैं अन्यता इनमें जगीवी इच्छा को खत्म होने में कुछ भी समाई नहीं यह है मंगरू जाम जाम साथ मंगरू जी हां साथ आपकी बगल की बस्ती में प्रोड शिक्षा केंदर खुला है क्या आप वहां जाते हैं अप सब मुआ ठाकुरन की बस्ती में वो केंदर खुला है हुआ जायक हम लोग घबराइट भी है वह से पारधान जी जापर रस्ती नाम लिखा लिन रहे हम लोग तो नहीं चाहित रहे हुआ जाया खाती अब नाम लिख गवा तो एकाद बर गए जरूरान लेकिन अब हुआ वो ठाकुरन की यहां कौनों पढ़ावा थे अब मुआ लोग पता ने कैसी कैसी नजर से हम लोग देखा थे अब हम लोग तो पढ़ा नहीं जाय सकीत अब सब हमरे यह खुलवा दो ना तो कंगनों हमरे हुआ कमरे घर कोणों आदनी पढ़ा दिन करी हम सब लोग यहां पढ़ाव जाब केंदर में लोगों की कम उपस्तिती का ये भी एक कारण है ऐसा देखा गया है कि जिस समुदाय के लोगों के बीच हमें केंदर खोलना है उस जगह केंदर न चला के हम किसी दूसरी बस्ति में केंदर खोल देते हैं या जिस समुदाय के लोगों को हमें केंदर में पढ़ाना है उनके बीच से अनुदेशक को न चुनकर हम दूसरी समुदाय के अनुदेशकों को उस केंदर में पढ़ाने के लिए बैसते हैं प्रिति-भागी उस केंडर में आना नहीं चाहते है राम राम साई जय जय राम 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 और ठीक हो सब अपने के खिर्पाह कार न porta रहे चोन आ लग गया है और आपको नहीं सकति कोने तो हर्या और राम हो के को जाया लुकर को पृती फिसना को ऐसरी जान ऑन सुरकारण प्रतिभागी थाती क्यों कोuzzy NAT se को और देशकों को मिल्का का पर आज़से जिस समय को प्रतिभागी को आने में असुविधा नहलों आप कह रहे थे कि हरिया और रामू के साथ आप केंदर जाते थे, आज वो लोग केंदर में चले गए या कहीं खेट में ही काम कर रहे हैं? हरिया और रामू की तरह कई लोग गाउं छोड़कर चले जाते हैं ये भी एक वज़य है केंदर में कम उपस्तिती की आईए पर्विक्षक से मिलके पूछे क्या उनकी नजर में इस समस्या का कोई समाधान है विजय जी आपके केंदरों में लोगों के ना आने का मुख्य कारण क्या है यहां बहुत से लोग काम की तलास में सहर की और चले जाते हैं जब यहां पढ़ने वाले ही नहीं रहेंगे तो केंदर पर आएगा ही कौन अच्छा आपने कुछ किया उन्हें रोकने के लिए मैं अकेला क्या कर सकता हूं उन्हें यहीं काम मिल जाए तो उन्हें रोका जा सकता है रोजगार दिलाने के लिए कई योजनाएं प्रखंड स्तर पर हैं आवशकता है कि प्रौड सिक्षा कर्मियों और विकास विभाग के कर्मचारियों के बीच समन्वय कैसे हो तालमेल कैसे हो मिल जुलकर कुछ योजनाएं यहां लागू की जा सकती हैं जिनसे रोजगार के कुछ न कुछ आउसर तो पैदा किये जा सकते हैं पर ये काम कठिन प्रियाज से ही संभाव है यह है धनिराम जी का मकाम अचाए बाबा इन्होंने तो अपने नाम भी लिखना सीख लिया था जिया नमस्कार नमस्कार साब धनिराम जी आपने तो इतना कुछ सीख लिया फिर भी केमर में जाना बंद क्यों कर दिया अरे साब केंद में जाके क्या करेंगे साब हम तो अपन नाम भी अब लिख ले थें दसकत भी कर ले थें और वहां जाने से और का फाइदा वह आगे पढ़िये ना आगे पढ़े से हमका अकाउंट सा फाइदा देखो बाबा कई फाइदे ऐसे होते हैं जो तुरहन नजर नहीं आते वो तुम्हारे बाद में बहुत काम आएंगे जैसे डाख खाने पैसे निकालते और जमा करते समय या कोई चीज़ तुमें खरीदना ये बेशना हो उस समय और फिर तुम पड़ लिखकर अपने बच् जो लोग केंद्र में आना बंद कर देते हैं उनके पास अनुदेशक को बार-बार जाना चाहिए और उन्हें पढ़ाई लिखाय के फाइदे फिर से समझाने चाहिए ताकि फिर से वो केंद्र में आना शुरू करें दखो आज पांच बजे कख्छा लएगी आना मत भूलना है अच्छा नमस्कार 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 अगर यह आति मात्रा लगा दी जायत यह हो जायगा खाद लिखाई के लिए पहले लिखो अच्छा फिर वह के आगे लगाओ ऐसी मात्रा एक लिए अप फिर वह पिर अप्रए और अप फीर अप्रए तो पहले आवा करो देखे लिए ना ना पर हम अधार है ना यह ना पर लेंदे अधार एसे माहौल में भला पढ़ने वालों का मन कैसे लगेगा ना बैठने की ब्योस्ता न रोसने का इंतजाम अनदेशकों को इस बात का ध्यान रखना चाहिए जहां भी केंद्र वह चुनें वहां बैठने की ब्योस्ता हो और रोसनी की ब्योस्ता जरूर हो आप लोग हमारी बात जरा ध्यान से सुनें आपके गाओं में बहुत सी उजनाय शुरू हुनी है जिसमें आपको खाद और वीच मुफ्त में मिलेगा हमारी ग्राम सेवक जी से कल बात हुई थी कि उन्होंने उसके लिए बटाया है कि वह आपके बीच में कल उपस्तित होँगे और आपको विशेज तोर पर बहुंसी उसकी जानकारिया देंगे वह अब मतने की आ एंगे उलोग ने ऐख लूग के बीच में आएंगे तो आप लोग भी कल यहा उपस्तित होजाएं तो अब तो तुम सीख गयो चाचा केंद्रू में पढ़ाई लिखाए के अलावा अन्देशूं को इस प्रकार के आयोजन करने चाहिए ताकि सिशक्षूं का मन लगा रहे अरे नाम गुन गाओ मुरे भाई हो विति जाए उमरिया अरे नाम गुन गाओ मुरे भाई हो विति जाए उमरिया अरे नाम गुन गाओ मुरे नाम गुन गाओ मुरे भाई हो विति जाए उमरिया आपने देखा कि अगर हमारे अनुदेशक और परिवेक्षक थोड़ा सा ध्यान और दें तो इस समस्या का हल हमें मिल सकता है इतनी संख्या में लोग केंद्रू में आना बन नहीं करेंगे हम कुछ बातों का अगर ध्यान रखें इस समस्या का बहुत हद तक समाधान हमारे हाथ में है अनुदेशक पढ़ने वालों को स्विकार हो समय तथा स्थान पढ़ने वालों की सुविधा नसार हो केंद्रू में बैठने तथा रोशनी की उचित ब्यावस्था हो पठन पाठन सामगरी रूचिकर हो तथा उन्हें समय से मिले प्राणों को रोचक धन से पढ़ाएं पढ़ाई के अलावा और भी रूचिकर कारेकरम करें पढ़ाई को कुछ आर्थिक लाब के कामूं से जोड़ें पढ़ने वालों को पूरा सम्मान दें जो लोग केंदर छोड़कर चले जाएं उन्हें फिर से समझा बुजाकर उनमें पढ़ने की रूचि जगाएं प्राणों की मानसिक्ता समझें अंत में अनुदेशक केंदर के लिए हों न कि केंदर अनुदेशक के लिए अंधिकार को क्यों धिकारे अच्छा है एक जीब जलाएं जीब से जीब जलता ही रहेगा सीखा है जो सब को सिखाएं वयं पढ़े औरों को पढ़ाएं अपना जीवन सभल बनाएं अंधिकार को क्यों धिकारें अच्छा है एक दीब जलाएं जीब जलाएं जीब जलाएं